नमस्कार दोस्तों, हमारे अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2020 का जो mppsc का जो नोटिफिकेशन है या फिर 2020 का जो mppsc है उसका क्या होगा। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कमेंट कर रहे थे कि सर जो है 2020 के पीएससी का क्या होगा उस पर आप बताइए। तो इस वीडियो में दोस्तों उसी का मैं आपको एक विश्लेषण, एक एनालिसिस आपको बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों मैं आपको थोड़ा बेसिक बता दूं। देखिए, mppsc जो है इस बार जो उलझा है obc आरक्षण में उलझा है। एमपी में obc का जो रिजर्वेशन था दोस्तों पहले 14% था, फिर कांग्रेस गवर्नमेंट ने दोस्तों चुनावी घोषणाओं में जो है या फिर अपने मैनिफेस्टो में जो है 27% obc आरक्षण की जो है बात कही थी और उन्होंने बाद में ये चीज़ लागू भी मतलब जारी भी कर दिया, यानी कि प्रस्ताव लाए और पारित भी कर दिया। और mppsc में जो है obc का जो mppsc या फिर हम बोलें कि एमपी की जितनी भी भर्ती है उसमें obc का जो आरक्षण है वो 27% कर दिया। लेकिन दोस्तों इसके खिलाफ कुछ लोग जो है हाई कोर्ट में गए और हाई कोर्ट ने दोस्तों इस पर जो है रोक लगा दी। और लेकिन दोस्तों जो फाइनल मेरिट फाइनल जो सूची है उस पर रोक है, लेकिन प्री की जो सूची है उस पर रोक नहीं है। लेकिन दोस्तों फिर भी जो है मध्य प्रदेश पीएससी जो है फंस गया है और काफ़ी मतलब वो कुछ भी डिसीजन लेने से पहले उन्हें सोचना होगा, क्योंकि दोस्तों यदि वो 14% रिजर्वेशन लागू करते हैं और लास्ट में हाई कोर्ट जो है 27% रिजर्वेशन लागू करने की बात कहता है, उससे पहले ही वो 14% रिजर्वेशन mppsc 14% रिजर्वेशन के हिसाब से obc की लिस्ट जारी कर देते हैं। तो फिर दोस्तों बाद में 27% रिजर्वेशन के लिए उन्हों, उनको फिर से जो है कार्य करना पड़ेगा। अब दोस्तों mppsc का जो है जो हाई कोर्ट में जो सुनवाई हो रही है उसकी जो डेट है कल माननीय हाई कोर्ट ने 28 फरवरी से अंतरिम सुनवाई शुरू होगी। तो दोस्तों 28 फरवरी से शुरू होगी। अब कहने का मतलब ये है दोस्तों कि बहुत सारे स्टूडेंट 2019 की पीएससी को लेकर चिंतित हैं, लेकिन कुछ दोस्त दो है 2020 को लेकर। देखिए मैं 2020 के बारे में आपको थोड़ा बता दूं, 28 अप्रैल से दोस्तों सुनवाई होगी 2019 की पीएससी की। लेकिन और मुझे ऐसा लग रहा है कि फ्रेंड जो है मई तक ये शायद सुनवाई पूरी हो जाए, और यदि मई तक सुनवाई पूरी हो जाएगी तो फ्रेंड्स फाइनल डिसीजन भी हो जाएगा कि एक्चुअल में obc को 14% रिजर्वेशन मिलना है या फिर 27%, जो भी डिसीजन हो। लेकिन दोस्तों मई तक उसके सॉल्व होने की काफ़ी ज़्यादा संभावना है। और अच्छी बात यह है कि जो 2020 का नोटिफिकेशन है वो मई में आएगा। तो मई में नोटिफिकेशन आएगा, यानी कि दोस्तों जब नोटिफिकेशन आएगा तो इसमें सब बातें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। और ये पीएससी मुझे ऐसा लगता है कि दोस्तों सही टाइम से होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। वहीं पर इसका जो एग्ज़ाम है ये जुलाई मंथ में जो है, मैं जो आपको बता रहा हूँ ये फ्रेंड जो एम का जो कैलेंडर है 2020 का, उसके हिसाब से बता रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, आप तैयारी करते रहें, आप अफवाहों से बचें। यदि आप 2020 की तैयारी कर रहे हो तो निश्चिंत होकर कर सकते हो अब, ठीक है। अभी ऐसा कोई भी संशय नहीं है 2020 पर, हाँ लेकिन 2019 पर है। लेकिन 2019 का भी आप यदि आपके मार्क्स ठीक ठाक हो रहे हो तो आप अच्छे से तैयारी करें। और हमने भी दोस्तों कट ऑफ के काफ़ी ज़्यादा वीडियो बनाए हैं, यदि आपने नहीं देखा हो तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पे दोस्तों आपको बहुत सारे वीडियो जो है मिल जाएंगे, जिसमें एक कट ऑफ का भी वीडियो होगा। तो mppsc 2020 जो है उसके नोटिफिकेशन की आने की, सही टाइम पर आने की बहुत ज़्यादा संभावना है और सही टाइम पर भी एग्जाम होने की बहुत ज़्यादा संभावना।